आज के वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि गाउं में खेट की सिचाई कैसे की जाती है पहले का माध्यम अलग था पहले कच्ची नालिया हुआ करती थी और कुविये से सिचाई की जाती थी अब थोड़ा माध्यम बदल गया है अब सब जो सिचाई के साधन है प्लास्टिक के पाइप से पानी को एक जगह से दूसरे जगह पहुचाया जाता है तो आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा पूरा वीडियो देखे हम दिखाएंगे गाउं में क्यों की सिचाई कैसे करते हैं और काफी दिनों से मौसम खराब था तो आज जाके मौसम थोड़ा अच्छा हुआ है और गाउं में धूपी काफी अच्छा खिला हुआ है तो पहले हम जाएंगे हमका पंधनी की सुखह्ता रहे हैं क्यों है यह में कि इस्टार्ट गराइव कि अधिस पर केंगे इस्टेपलाइजर और चीजे लेकर आएंगे वहां पर और चाचा आ गए है इस्टेपलाइजर लेकर पाइप फटी हुई है तो बापा बोले नया पाइप लाने के लिए या तो एक्षेंज करेंगे इसको अब बंची तो यह डिसाइड हुआ कि पाइप जो है उसमें ज्यादा लीके जहें फट गया है तो उससे सिचाई में दिक्कत होगी तो अब जा रहे हैं घर से नया वाला पाइप लेकर आएंगे फिर उसको लगाएंगे उससे सिचाई करेंगे अब पहुंच गए घर लेके आए मम्मी कौन सागा वहा पर नया पाली कौन सा है कि ऐबाइप लेकर जाना है यह आए निचे वाला ले जाएंगे वाला वाला असे वाला पाइप मैंने लिया है और चलता हूं वापास पता नहीं यह यह लेना था कि एक और पाइप था वह था चलते हैं पहले पोछ फिर उसके बाद देखता हूं क्या करना है पानी आना इस्टार्ट हो गया है थोड़ा सेट करना रहता है पापा सेट करना इसका है तो इसलिए ऐसे होती है कुछ शिचाय गाओं में इस समय पर और पाइप का सहरा लेके पाइप लगा के ग्योंके शिचाय की जा रही है वरतमान समय में आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए मिलते हैं तब तक नए वीडियो